तो कैसे हैं आप लोग? आप सभी के बरसों का इंतजार आज खत्म होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग लेके आ गए हैं आप सभी के लिए लाइफ प्रोसेस पार्ट टू का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और खूबसूरत सा टॉपिक, जिसे हम कहते हैं ह्यूमन रिप्रोडक्शन। अगर मैं बात करता हूँ ह्यूमन रिप्रोडक्शन का, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे हम लोग ये समझने वाले हैं कि किस तरीके से मेल और फीमेल मिलके ह्यूमन के अंदर बेबी का डेवलपमेंट करते हैं, किस तरीके से नए बच्चे को जन्म दिया जाता है, उसी सारे प्रोसेस को हम लोग आज अपने इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो ह्यूमन रिप्रोडक्शन की शुरुआत होती है from male reproductive system. Male reproductive system ही वो सिस्टम है जहाँ से ह्यूमन के अंदर रिप्रोडक्शन की शुरुआत होती है। ह्यूमन रिप्रोडक्शन के अंदर अगर मेल इनिशिएटिव नहीं लेता है या कहें कि मेल अगर शुरुआत नहीं करता है तो फीमेल कुछ भी नहीं कर सकती है। कहने का मतलब बस इतना है कि ह्यूमन रिप्रोडक्शन के अंदर मेल से ही रिप्रोडक्शन की शुरुआत होती है। तो आइए देखते हैं कि अगर एग्जाम में हमारे male reproductive system आ जाता है तो हमें उसके सोल्यूशन में क्या कुछ लिखना है। जो बात मैंने अभी आप लोगों को कहा, यही बात आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पे लिखना होगा कि ह्यूमन रिप्रोडक्शन की शुरुआत होती है male reproductive system से। इस बात से ही जो लौंडे लोग हो तुम लोग अंदाजा लगा लो कि तुम्हारा कितना ज़्यादा रिक्वायरमेंट है यहाँ पे जब हम ह्यूमन रिप्रोडक्शन की बात करते हैं। तो लगे हाथ हम लोग देख लेते हैं कि male reproductive system दिखता कैसा है। तो ये रहा देखिए आपके स्क्रीन पे ये male reproductive system का डायग्राम है। देखिए डायग्राम हो सकते हैं थोड़े विचित्र हों, थोड़े अजीब हों, क्योंकि आप लोग ये सारी चीज़ें फर्स्ट टाइम ऐसे डायग्राम में देख रहे हैं, तो सो आप लोगों के लिए थोड़ा सा ये अजीब हो सकता है और साथ ही साथ में कुछ लोगों के लिए थोड़ा मज़ेदार भी हो सकता है, उनके गॉसिप का एक टॉपिक मिल जाता है उनको इससे। लेकिन यार इस सिस्टम के बारे में भी अगर गवर्नमेंट ने आप लोग को दिया है आपके स्टैंडर्ड में, तो आप लोग को इसको भी समझना चाहिए अच्छे से। जैसे आपने सर्कुलेशन सिखाया, रेस्पिरेशन सिखाया, वैसे ये जो रिप्रोडक्शन है ये भी हमारे बॉडी का ही एक सिस्टम है, तो इसे भी हमें बहुत ही अच्छे से और बहुत शिद्दत से समझना चाहिए। यहाँ पे आपके स्क्रीन पे आपको male reproductive system का पूरा डायग्राम देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ में यहाँ पे आप लोग को इसकी लेबलिंग भी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे लेबलिंग में आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे पेनिस जो होता है ये वही पार्ट है जहाँ से मेल गैमेट जो होता है वो बाहर निकलने वाला है। साथ ही साथ में जो बॉय होता है, जो मेल होता है, वो यहीं से अपना यूरिन भी पास करता है। उसके बाद पेनिस के अंदर से एक पाइपलाइन गई है, उस पाइपलाइन को हम लोग कहते हैं यूरेथ्रा। इस यूरेथ्रा का अपना एक और भी नाम होता है, उसे कहते हैं यूरिनोजेनिटल डक्ट। बट आप लोगों को यार इतनी मगजमारी करने की जरूरत नहीं है, आप लोग सिंपल यूरेथ्रा से याद रख लीजिए। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देखिए नीचे साइड में यहाँ पे टेस्टिस दिया हुआ है। टेस्टिस वो जगह है जहाँ पे मेल गैमेट बनने वाला है और टेस्टिस जो होता है वो प्रेजेंट होता है स्क्रोटम नाम के एक मसल के अंदर। टेस्टिस के ऊपर एक छोटा सा पार्ट होता है, उसे कहते हैं एपिडिडाइमिस, और एपिडिडाइमिस के बाद से जो लाइन होती है, जो पाइपलाइन होती है, जो ऊपर जाती है, उसे कहते हैं वास डिफरेंस। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे यूरिनरी ब्लैडर है। यूरिनरी ब्लैडर वो जगह है जहाँ पे किडनी से आपका ब्लड फिल्टर होने के बाद सारा यूरिन वहाँ पे जमा होता है। तो ये कुछ ओवरव्यू है, आप लोग को इतना सब कुछ नहीं बताना है और ना ही आप लोग को ये डायग्राम एग्जाम में लिखने का है। ये सिर्फ और सिर्फ डायग्राम आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए है कि male reproductive system दिखता कैसा है। अभी तक आप लोग के स्क्रीन पे जो एक लाइन दिख के आ रही है, human reproduction begin with male reproductive system, आप लोग को बस यही लाइन लिखना है और खुश रहना है। अब ये चित्र देखने से, ये डायग्राम देखने से, ये आकृति देखने से आप लोग को इतना तो आइडिया हो ही गया होगा कि ये जो male reproductive system होता है बॉडी के अंदर इसका लोकेशन कहाँ पे होता है। तो जब हम लोकेशन की बात करते हैं कि male reproductive system का लोकेशन कहाँ होता है, तो हमेशा याद रखिए male reproductive system का लोकेशन होता है आउटसाइड द बॉडी. ये जो होता है बॉडी के एकदम बाहर प्रेजेंट होता है। यहाँ पे देखिए आपके सामने जो एक्सटर्नल व्यू है, इस एक्सटर्नल व्यू को आप देख के ये अंदाजा लगा सकते हैं कि ये बॉडी के बाहर प्रेजेंट है। यानी कि जो एब्डोमिनल का रीजन होता है, जो पेट का रीजन होता है, उस पेट के रीजन के बाद ये जो male reproductive system का पार्ट होता है ये हमें देखने को मिलता है बॉडी के बाहर। अब बहुत सारे लोगों का यहाँ पे सवाल आता है कि सर ये जो male reproductive system होता है ये बॉडी के बाहर क्यों प्रेजेंट होता है। देखो जो male reproductive system होता है इसके अंदर जो टेस्टीज हैं, टेस्टीज बनाने वाले हैं मेल गैमेट को, और ये टेस्टीज मेल गैमेट को तभी बना सकते हैं जब जो टेम्परेचर होगा, टेस्टीज का टेम्परेचर बॉडी के टेम्परेचर से तीन चार डिग्री कम होगा। और बॉडी का जो टेम्परेचर होता है वो होता है लगभग thirty six thirty seven degree Celsius, और बाहर का जो टेम्परेचर होता है वो अराउंड ट्वेंटी सिक्स या थर्टी के आसपास होता है। तो ऑब्वियस सी बात है जो टेस्टीज होते हैं इनका जो गैमेट बनाने का स्पीड होता है वो बाहर बॉडी के ज़्यादा तेज होगा रेदर देन बॉडी के अंदर। सो यही रीज़न है कि भगवान ने और बनाने वाले ने इस male reproductive system को बॉडी के बाहर रखना मुनासिब समझा है। यही कुछ रीज़न है कि लोग शादी के बाद हनीमून के लिए ठंडी ठंडी जगहों पे जाते हैं, शिमला हो गया, कश्मीर हो गया, ऐसी ठंडी ठंडी जगहों पे जाते हैं। क्यों जाते हैं ठंडी जगहों पे? ठंडी जगहों पे इसलिए जाते हैं क्योंकि वहाँ पे जो टेस्टीज होता है वो मेल गैमेट का फॉर्मेशन बहुत तेजी से करता है। तो बस यार बहुत हुई बातें, अब थोड़ा टॉपिक में फिर से आते हैं। अब यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि ये जो male reproductive system होता है इसके अंदर कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ऑर्गन इन्वॉल्व होते हैं, मतलब कौन-कौन से ऑर्गन से मिलकर ये पूरा का पूरा male reproductive system बनता है। जैसे आप, आपका जो घर होता है वो बना होता है बहुत सारे छोटे-छोटे दरवाजे, सॉरी दरवाजे बड़े होते हैं, छोटी-छोटी खिड़कियां एंड बहुत सारे छोटे-छोटे ब्लॉक्स ईंट से मिलकर बना हुआ है। तो वैसे ही ये जो male reproductive system है, ये जो पूरा का पूरा सिस्टम है, अक्खा सिस्टम, ये कौन-कौन से पार्ट्स से मिलकर बना हुआ है। तो जब हम इसके पार्ट्स की बात करते हैं तो हमेशा याद रखिए यहाँ पे होते हैं दो टेस्टिस, दोनों टेस्टिस प्रेजेंट होती हैं बॉडी के बाहर। उसके बाद यहाँ पे होती है डक्ट। डक्ट आप लोग देख ही रहे हैं चित्र के अंदर कितनी सारी पाइपलाइन है, कितने सारे कनेक्शन यहाँ पे यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ जुड़े हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे होता है ग्लैंड। अब ये ग्लैंड क्या होता है, कैसे काम करता है, वो सारी चीज़ें हम लोग आपको बाद में समझाएंगे। फिलहाल आप लोग बस इतना समझ लो, ग्लैंड का काम होता है फ्लूइड को सिक्रेट करना। अब सिक्रेट मतलब होता है प्रोड्यूस करना, जनरेट करना, और फ्लूइड का मतलब होता है लिक्विड। तो मोटा मोटा अगर हम समझे तो जो male reproductive system होता है ये बना होता है दो टेस्टिस से और बहुत सारी पाइपलाइन से, एंड थर्ड होता है ग्लैंड, बहुत सारे यहाँ पे ग्लैंड होते हैं। आइए अब थोड़ा सा यहाँ बात करते हैं। देखिए ये जो male reproductive system होता है ये कहानी है एक बहुत बड़े सोल्जर की। देखिए आप लोग स्कूल जाते हैं, पढ़ाई करते हैं, क्या आप लोगों को कभी ऐसा खतरा रहता है कि आप लोग स्कूल में जाएंगे, आप लोग की जान ले ली जाएंगी, आप लोग को मार दिया जाएगा, आप लोगों को किल कर दिया जाएगा, ऐसा कोई खतरा रहता है क्या? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी खतरा नहीं होता है। आप लोग जाते हैं स्कूल में, भले ही आपने असाइनमेंट नहीं किया है, होमवर्क नहीं किया है, फिर भी अपना सुअर सा शकल लेके वहाँ पहुँच जाते हैं, भले ही टीचर की डांट सुनते हैं, मार खाते हैं, लेकिन फिर भी आप लोग वहाँ पर पहुँच जाते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं एक सोल्जर की, तो देखो यार सोल्जर की कहानी बहुत ज़्यादा दुखदायक होती है। जो सोल्जर होता है वो अपनी जान की परवाह किए बिना, अपनी जान की बाजी लगा के भी बॉर्डर पे, सीमा पे हमारे देश की रक्षा करता है और सेवा करता है। जो सोल्जर है वो जानता है कि कभी भी किसी भी वक्त उसके ऊपर हमला हो सकता है, उसकी जान जा सकती है, बावजूद उसके वो देश की सीमा पे लगा हुआ है और हमारे देश की सुरक्षा में पूरा पूरा अपना योगदान दे रहा है। तो वैसे ही ये जो male reproductive system होता है ये भी कहानी है एक सोल्जर की, ये भी कहानी है एक बहुत ही बड़े सैनिक की। एंड male reproductive system के अंदर ये जो सैनिक होता है इसे हम कहते हैं स्पर्म।
और ये जो स्पर्म होता है इसका नॉर्मल काउंट होता है 200 से लेके 300 मिलियन स्पर्म। मतलब हमारी बॉडी के अंदर, यानी कि जब हम मेल की बात करते हैं तो मेल की बॉडी के अंदर करीबन 200 से लेके 300 मिलियन स्पर्म एक बार में तैयार किए जाते हैं। और सबसे मज़ेदार बात यह है कि सारे के सारे 200 से 300 मिलियन स्पर्म जब इंटर करते हैं फीमेल के अंदर, तो इन सभी 200 से 300 मिलियन स्पर्म के साथ में बहुत सारे जंग लड़े जाते हैं, बहुत सारे युद्ध लड़े जाते हैं। और इन सभी युद्ध में और इन सभी लड़ाइयों में वही स्पर्म जीतता है जो बहुत पावरफुल होता है और जो बहुत मजबूत होता है, जिसका मोटिवेशन, जिसका लगन, जिसकी इच्छा बहुत मजबूत होती है, वो यहाँ पे जीत जाता है। और आगे चल के वो एक के साथ में जो कि फीमेल गैमेट होता है उसके साथ वो यूनाइट होता है। कहने का मतलब ये है कि यार बनते तो 200 से 300 हैं, लेकिन एट the end जीतता कोई एक ही है। तो समझ सकते हो यहाँ पे कि कितने सारे स्पर्म यहाँ पे मार दिए जाते हैं, उनका खात्मा कर दिया जाता है, उनको किल कर दिया जाता है। तो इतनी सारी बातों को ध्यान में रखते हुए हम ये कह सकते हैं कि जो male reproductive system होता है ये कहानी है एक सोल्जर की। अब आगे बात करते हैं कि यार ये जो सोल्जर हैं जिन्हें हम स्पर्म कहते हैं, ये स्पर्म हमारी बॉडी के अंदर यानी कि male reproductive system के अंदर बनाए कहाँ जाते हैं। ये जो टेस्टिस होता है जो बॉडी के बाहर प्रेजेंट होता है, जिसे हमने कहा था कि ये मेल गैमेट को बनाने वाला है, तो यार स्पर्म ही है वो मेल गैमेट जिसे बनाने का काम ये टेस्टिस करने वाले हैं। ये टेस्टिस स्पर्म को बनाने के साथ साथ में मेल सेक्स हार्मोन को पैदा करते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं टेस्टोस्टेरोन। अब यहाँ पे आप लोग को टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को याद रखने के लिए रट्टा मारने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। हमेशा याद रखिए इस हार्मोन को टेस्टिस बना रहे हैं, इसलिए इसे कहते हैं टेस्टोस्टेरोन। That's it. तो टेस्टिस के यहाँ पे दो काम हो गया, एक काम हो गया स्पर्म का प्रोडक्शन जो कि हमारा सोल्जर है, एंड दूसरा प्रोड्यूस करना मेल सेक्स हार्मोन जो कि टेस्टोस्टेरोन है। अब बहुत हुई ऊपर ऊपर से बातें, हम ये जान गए, हम हम समझ गए कि जो टेस्टिस होते हैं यही बनाने वाले हैं स्पर्म को। लेकिन अब हम और अंदर घुसना चाहते हैं और अंदर डीप में घुस के हम ये जानना चाहते हैं कि ये जो टेस्टिस होते हैं ये स्पर्म को बनाते कैसे हैं। तो उसके लिए अब हमें यहाँ पे टेस्टिस का इंटरनल व्यू देखना होगा। सो, उसके लिए हम जाएंगे मार्केट में और मार्केट जाने के बाद हम एक नवा चमचमाता हुआ ब्लेड खरीद के लाएंगे और उस ब्लेड से हम किसी एक मेल को पकड़ेंगे और उसके टेस्टिस को काट देंगे। और टेस्टिस को काटने के बाद जो यहाँ पे आपके सामने जो स्ट्रक्चर दिख रहा है, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर आपके सामने दिख के वहाँ पे आने वाला है। जैसे ही टेस्टिस को हम लोग काट देंगे, उसका इंटरनल व्यू को हम ऑब्जर्व करेंगे तो हम वहाँ पाएंगे कि टेस्टिस के अंदर प्रेजेंट होते हैं बहुत सारे ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स, जिन्हें हम लोग प्यार से कहते हैं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। देखिए यहाँ पे आपके सामने चित्र भी दिख रहा है, यहाँ पे जो ट्यूब जैसे स्ट्रक्चर हैं इन्हें हम लोग कहते हैं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। नाम थोड़े थोड़े डिफिकल्ट हैं, थोड़े थोड़े मुश्किल हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग को पढ़ना नहीं है, समझना नहीं है। आप लोग इसे लिख के पढ़िए, समझ के पढ़िए, मुझे नहीं पता, लेकिन आप लोग को ये सारे नाम याद होने चाहिए। अब यहाँ पे सवाल आता है कि यार ये जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, यानी कि ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बने किससे होते हैं। देखिए नॉर्मल लाइफ में हम लोग ट्यूब देखते हैं तो वो बने होते हैं प्लास्टिक के, लोखंड के, ऐसे बने होते हैं ट्यूब। लेकिन ये जो हमारी बॉडी है, हमारी बॉडी के अंदर जो टेस्टीज है, अब टेस्टीज के अंदर तो प्लास्टिक और लोखंड का यूज़ तो करने वाले नहीं है, तो टेस्टीज के अंदर इन ट्यूब्यूल्स को बनाएगा कौन?
आपने नाम सुना है एपिथेलियम का, सुना तो होगा ही एपिथेलियम का नाम। ये जो एपिथेलियम होते हैं इसे हम लोग कहते हैं टिश्यूज। आपने आठवीं या नौवीं में पढ़ा होगा स्क्वैमस एपिथेलियम, फलाना एपिथेलियम, ढिमकाना एपिथेलियम। तो ऐसे बहुत सारे प्रकार के अलग अलग एपिथेलियम टिश्यू होते हैं, उन्हीं से हमारे बॉडी का जो ऑर्गन होता है वो बनता है। तो वैसे ही यहाँ पे ये जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होते हैं, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल बने होते हैं जर्माइनल एपिथेलियम से। ये जो जर्माइनल एपिथेलियम होते हैं, ये जर्माइनल एपिथेलियम जाते हैं प्रोसेस मियोसिस के अंदर और वहाँ पे ये बनाते हैं बहुत सारे स्पर्म्स। अब यहाँ पे सवाल आता है कि सर ये जो जर्माइनल एपिथेलियम थे ये मियोसिस के अंदर ही क्यों गए? देखिए हमें पता है सेल डिवीजन के दो प्रकार होते हैं, एक होता है मियोसिस, एक होता है माइटोसिस। जो माइटोसिस प्रकार का सेल डिवीजन होता है वो तब करा जाता है जब हमें बच्चे का डेवलपमेंट करना होता है। जैसे अगर हमें कहीं घाव वगैरह लग जाता है तो हमारे उस पर्टिकुलर घाव को, वाउंड को फील करने के लिए, हील करने के लिए वहाँ पे माइटोसिस प्रोसेस होता है। और माइटोसिस प्रोसेस के अंदर जो सेल होता है वो हूबहू अपने जैसा नया सेल बनाता है और उस घाव को फिल कर देता है। कहने का मतलब यह है कि माइटोसिस के द्वारा जो डिवीजन होता है वो हमारी बॉडी के ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए मदद करता है। लेकिन जो मियोसिस होता है, मियोसिस के अंदर हमें यहाँ पे हैप्लॉइड गैमेट देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमें टू एन नहीं बल्कि अभी हमें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एन देखने मिलेगा। मेल के अंदर हमें एक एन मिलेगा, फीमेल के अंदर हमें एक एन मिलेगा और ये दोनों मिल जाएंगे तो वहाँ हो जाएगा टू एन, उसे कहते हैं डिप्लॉइड जाइगोट। तो मोटा मोटा अगर मैं आप लोग को कहूँ तो यहाँ पे जो टेस्टिस होता है, टेस्टिस के अंदर होते हैं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल बने होते हैं जर्माइनल एपिथेलियम से और जर्माइनल एपिथेलियम जाते हैं अंडर प्रोसेस मियोसिस और ये प्रोड्यूस करते हैं बहुत सारे स्पर्म्स को। और स्पर्म्स ही वो सोल्जर हैं, स्पर्म्स ही वो मेल गैमेट हैं। अब यहाँ पे सवाल आता है कि यार ये जो टेस्टिस है इन्होंने स्पर्म को तो बना दिया, तो क्या ये जो स्पर्म अभी यहाँ बने हैं टेस्टिस के अंदर ताजे ताजे क्यूट क्यूट मासूम से, क्या ये लोग इतने सक्षम हैं कि ये किसी एग को फीमेल के अंदर घुस के उसे फर्टिलाइज कर सकते हैं? जी नहीं, ये अभी इतने सक्षम नहीं हैं कि ये किसी फीमेल के अंदर घुस के उसके एग सेल को फर्टिलाइज कर दें। इनके अंदर अभी इतनी पावर नहीं है, ये टोटली होते हैं इमेच्योर। तो सर ये मेच्योर कब होंगे? ये जो स्पर्म होते हैं ये स्पर्म पास होते हैं छः मीटर के हाईली कॉइल्ड स्ट्रक्चर से। कॉइल का मतलब क्या होता है? आप लोगों ने स्प्रिंग देखा है, स्प्रिंग, स्प्रिंग में कैसे गोला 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 होता है, तो वैसे ही यहाँ पे देखिए ये जो टेस्टीज है, टेस्टीज से जो स्पर्म बनेंगे वो जाएंगे एपिडिडाइमिस के अंदर और एपिडिडाइमिस से होते हुए वो पाथ फॉलो करते करते रास्ते से वो जाएंगे सेमाइनल वेसिकल तक। आप लोग यहाँ चित्र में देख सकते हैं कि टेस्टीज में स्पर्म बनेंगे, फिर वो जाएंगे एपिडिडाइमिस पाइपलाइन के अंदर और एपिडिडाइमिस पाइपलाइन से होते हुए वो पहुंच जाएंगे सेमाइनल वेसिकल, वहाँ कोने पे यूरिनरी ब्लैडर के नीचे। तो ये जो इतना पूरा स्ट्रक्चर मैंने आप लोगों को बताया टेस्टिस से लेके सेमाइनल वेसिकल तक का, ये टोटल डिस्टेंस होता है छः मीटर का और ये छः मीटर का डिस्टेंस हाईली कॉइल स्ट्रक्चर होता है। ये पूरी तरीके से कॉइल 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 में घुमा होता है, यानी कि ये पूरा स्प्रिंग शेप में होता है। और ये जो स्पर्म होते हैं जब तक ये टेस्टिस में होते हैं तब तक तो ये इमेच्योर होते हैं, क्योंकि अभी अभी ये बन रहे हैं कंपनी से।
लेकिन जैसे ही ये छः मीटर का हाईली कॉइल्ड स्ट्रक्चर को पास करके सेमाइनल वेसिकल तक पहुँचते हैं, ये मेच्योर हो जाते हैं। कहते हैं ना कि जब तक आप सेफ कंडीशन में रहेंगे, सेफ जोन में रहेंगे, तब तक आप दुनियादारी को नहीं समझ पाएंगे, नहीं आप मेच्योर हो पाएंगे। अगर आपको मेच्योर होना है तो आपको अपने घर में से, अपनी सेफ कंडीशन में से बाहर निकलना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, हार्ड वर्क करनी पड़ेगी, तब जाके आप दुनियादारी को समझ सकते हैं। तो ये जो स्पर्म है, जब तक ये टेस्टिस के अंदर रहते हैं तब तक तो उन्हें दुनियादारी के बारे में नहीं पता होता है, ये एकदम इमेच्योर होते हैं। लेकिन जैसे ही ये छः मीटर का हाईली कॉइल्ड स्ट्रक्चर पास करके सेमाइनल वेसिकल तक पहुंचते हैं, ये पूरी तरीके से मैच्योर हो जाते हैं। अगर आप लोग यहाँ पे ऐसा सोच रहे हैं कि ये जो स्पर्म होते हैं इनका अच्छा खासा हाइट होगा, अच्छे खासे मोटे होंगे, लोग खाए पिए घर के होंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये स्पर्म की साइज़ होती है खाली खाली सिक्सटी माइक्रोमीटर। मतलब आपके पास जो माइक्रोस्कोप है, अगर आप उस माइक्रोस्कोप के अंदर साठ बार घुमाएंगे उतना छोटा है ये स्पर्म। अब देखो यार, मुझे मालूम है आप लोग बहुत एक्साइटेड हो रहे हैं स्पर्म के दर्शन करने के लिए, तो लीजिए कर लीजिए स्पर्म के दर्शन। स्पर्म दिखते कैसे हैं? ये जो आपके स्क्रीन पे इस समय चित्र दिख रहा है ये होता है स्पर्म। स्पर्म का तीन रीजन होता है बेसिकली। एक होता है मुंडी का पार्ट जिसे हम लोग हेड रीजन कहते हैं, और बीच में होता है मिडल लॉजी, और सबसे पीछे होता है उसका टेल। तो सर अब यहाँ पे टेस्टिस ने स्पर्म को बना भी दिया और इस हाईली कॉइल्ड स्ट्रक्चर से पास होते हुए ये जो इमेच्योर स्पर्म थे अब वो मैच्योर भी हो गए। तो क्या सर अब ये इतने कैपेबल हो गए कि ये फीमेल के अंदर घुस के उसके एग को फर्टिलाइज कर सकते हैं? अभी भी जवाब है नहीं। देखो यार, मैं तुम्हारी बात को गलत बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ। स्पर्म यहाँ पे पूरी तरीके से बन चुके हैं, मैं मानता हूँ बन चुके हैं, लेकिन ये स्पर्म बॉडी से यानी कि male reproductive system से बाहर निकलने के लिए जो रास्ता फॉलो करेंगे उसे कहते हैं यूरेथ्रा। और यूरेथ्रा ही वो कॉमन रास्ता है जहां से मेल के अंदर यूरिन भी पास करा जाता है। तो सोचो जिस रास्ते से यूरिन पास किया जा रहा है वो रास्ता कितना ज़्यादा एसिडिक होगा। अगर उस रास्ते से, उस एसिडिक रास्ते से हमारे ये नन्हे मुन्ने छोटे छोटे प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट से स्पर्म गुजरेंगे तो सारे स्पर्म मार दिए जाएंगे। सो उसके लिए जो स्पर्म होते हैं, इन स्पर्म के ऊपर एक फ्लूइड की कवरिंग की जाती है, एक फ्लूइड की कोटिंग की जाती है। ये कुछ वैसा ही होगा जैसे समझ लो बाहर बहुत बरसात हो रही है और मैंने ऊपर से रेनकोट पहन लिया है, तो ये जो फ्लूइड होगा, समझ लो ये फ्लूइड स्पर्म के लिए एक रेनकोट का काम करेगा, और ये जो यूरेथ्रा के अंदर जो एसिड रूपी बरसात होगी उससे ये अपने आप को बचा लेंगे। यहाँ पे आप लोग गौर से देखेंगे तो यहाँ पे आ, थोड़ी सी स्पेलिंग मिस्टेक हुई है, यहाँ पे प्रेजेंट के बदले कुछ और ही लिख गया है, लेकिन आप लोग उसे प्रेजेंट समझ लीजिए। Sperm present with fluid known as semen. ये जो स्पर्म होता है जब ये फ्लूइड के साथ में, यानी कि अगर वो उस रेनकोट के साथ में प्रेजेंट होता है तो इसे हम लोग कहते हैं सीमेन। अब यहाँ पे फिर से सवाल आता है कि सर आपने बोला कि जो स्पर्म होते हैं वो फ्लूइड के साथ प्रेजेंट होते हैं, इसे हम सीमेन कहते हैं, कोई बात नहीं, ठीक है, लेकिन क्या आप अब हमें यहाँ पे ये बताएंगे कि ये जो सीमेन होता है, ये जो फ्लूइड होता है, ये फ्लूइड आता कहाँ से है?
आप लोग को याद होगा मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों को बताया था कि जो male reproductive system होता है इसके मेन तीन पार्ट होते हैं। पहला होता है दो टेस्टिस, फिर होता है डक्ट यानी कि पाइपलाइन, और थर्ड होता है ग्लैंड। तो ये जो ग्लैंड होते हैं ये ग्लैंड ही प्रोड्यूस करते हैं फ्लूइड। ग्लैंड का मतलब होता है तालाब, यानी कि ये ऐसे जगह हैं जहां से बहुत सारा फ्लूइड निकलने वाला है। तो आइए देखते हैं यहाँ पे कौन-कौन से प्रकार के ग्लैंड हैं। सबसे पहला जो ग्लैंड है उसे हम कहते हैं सेमाइनल वेसिकल। आप लोग डायग्राम में यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं कि कहाँ पे सेमाइनल वेसिकल प्रेजेंट है। ब्लैडर के नीचे देखिए छोटा सा चबाए हुए च्युइंगम के शेप का स्ट्रक्चर मौजूद है, इसे ही हम लोग कहते हैं सेमाइनल वेसिकल। अब सेमाइनल वेसिकल से हल्का सा आगे आएंगे, मूव करेंगे तो वहां हम देख पाते हैं कि यहाँ प्रेजेंट है प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट ग्लैंड के बाद थोड़ा पेनिस की तरफ जैसे हम आएंगे हम पाएंगे यहाँ पे एक और ग्लैंड मौजूद है जिसे हम कहते हैं काउपर्स ग्लैंड। देखो गाइस, इसे पढ़ते हम कूपर्स हैं लेकिन लिखते इसे काउपर्स हैं। तो आप लोग भी इस तरह से पढ़िए कि आप लोग एग्जाम में इसकी स्पेलिंग को भूल ना जाएं, मिस ना कर जाएं। सो मेरी राय आप लोग को यह है कि आप लोग इसे काउपर्स ही पढ़िए। ये जो काउपर्स ग्लैंड होता है ये बल्ब के शेप का हल्का सा छोटा छोटा स्ट्रक्चर होता है और ये प्रेजेंट है यूरेथ्रा के ऊपर, इसीलिए इसे कहते हैं बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। तो अब इन तीनों ग्लैंड से जो फ्लूइड निकलेगा उस फ्लूइड के साथ में ये जो स्पर्म होगा वो लोट पोट होगा, मतलब उसके ऊपर चारों तरफ लपेटे जाएंगे, उसके ऊपर एक कवर चढ़ाई जाएगी एंड उसके बाद जो हमको देखने को मिलेगा उसे हम लोग कहते हैं सीमेन। यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा सवाल आता है, वो ये आता है कि सर ये जो स्पर्म होता है ये इतना सारा छः मीटर का डिस्टेंस आपने कहा कवर करेगा एंड इतना आगे भी जाना है इसको, इतना सारा लड़ाइयाँ लड़नी है, युद्ध लड़ने हैं, इसको इतनी सारी ताकत आएगी कहाँ से? हम लोग यहाँ पे वीडियो देख रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, उसमें हम एग्जॉस्ट हो जा रहे हैं, हमारी ताकत नहीं बच रही है। ये स्पर्म इतना सारा काम करने वाला है, इसको इतनी ताकत मिलेगी कहाँ से? तो हमेशा याद रखिए ये जो सेमाइनल वेसिकल मैंने आप लोगों को बताया पहला वाला ग्लैंड, ये ग्लैंड सिक्रेट करने वाला है, प्रोड्यूस करने वाला है। सिक्रेट का मतलब होता है प्रोड्यूस करना, पैदा करना। ये ग्लैंड प्रोड्यूस करने वाला है फ्रुक्टोज। देखिए आप लोगों को ग्लूकोज के बारे में तो पता है, जो हम लोग खाना खाते हैं उससे मिलता है हमें ग्लूकोज, ग्लूकोज हमें देता है एनर्जी। वैसे ही ग्लूकोज का एक और भाई है, सगा भाई है, जिसे हम कहते हैं फ्रुक्टोज। और ये जो फ्रुक्टोज होता है ये छोटे जीवों को, माइक्रोब्स को एनर्जी देने का काम करता है। तो ये स्पर्म है तो खुद ही सिक्सटी माइक्रोमीटर का है, तो सो इसको एनर्जी देने का, ताकत देने का काम करता है फ्रुक्टोज। और जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया, जैसे ही ये फ्लूइड और स्पर्म कंबाइन हो जाएगा यहाँ पे आपको सीमेन देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे समय आ गया है कि स्पर्म को male reproductive system से निकाल के फीमेल reproductive system के अंदर डिपॉजिट कर दिया जाए। तो यह प्रक्रिया कैसे होगी? देखो यार, ये जो स्पर्म है, ये जो सोल्जर है, ये बेचारे ने अभी छः मीटर का कॉइल स्ट्रक्चर पास किया है, उसके बाद आधे मीटर का और डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, मतलब साढ़े छः मीटर का डिस्टेंस ये ट्रेवल करने वाला है और इतना छोटा सा है बेचारा, ये इतनी सारी मुसीबतें और इतनी सारी परेशानियों से गुजर रहा है, तो क्यों ना अब इसे एट the end में थोड़ा सा आराम दे दिया जाए।
तो आराम देने के लिए क्या होता है यहाँ पे, जैसे ही इजैकुलेशन होता है, इजैकुलेशन हम उस प्रोसेस को कहते हैं जब सीमेन जो होता है वो पेनिस से बाहर निकलता है, उस प्रोसेस को हम कहते हैं इजैकुलेशन। तो जैसे ही इजैकुलेशन होने को होता है, ये जो मेल का पेनिस होता है ये पूरी तरीके से इरेक्ट हो जाता है, पूरी तरीके से स्ट्रेट हो जाता है। ये सीमेन जो होता है ये आराम से फीमेल reproductive system के अंदर अंदर तक पहुंचा दिया जाता है। एंड जैसा कि मैंने आप लोग को पहले ही बताया, ये सीमेन कहाँ से पास होता है, सीमेन वहीं से पास होता है मेल के अंदर जहाँ से यूरिन पास होता है, यानी कि सीमेन भी बाहर निकलता है यूरेथ्रा से। 200 से लेके 300 करोड़ स्पर्म यहाँ पे एक बार में मेल के अंदर से बाहर निकलते हुए दिखाई देते हैं। और ये जो स्पर्म होते हैं ये बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, इनकी साइज होती है 60 माइक्रोमीटर। एंड दूसरा, ये स्पर्म कितना डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं, देखिए ये जो स्पर्म होते हैं ये टेस्टिस से निकल के, एपिडिडाइमिस से निकल के वास डिफरेंस होते हुए सेमाइनल वेसिकल तक पहुंचते हैं, टोटल 6 मीटर का डिस्टेंस। और सेमाइनल वेसिकल के बाद यूरेथ्रा से पेनिस से बाहर निकलने तक डिस्टेंस होता है वो होता है आधा मीटर। तो 6 प्लस आधा मीटर होता है यहाँ पे टोटल साढ़े छः मीटर। साढ़े छः मीटर का डिस्टेंस ये नन्हे मुन्ने छोटे छोटे स्पर्म्स ट्रैवल करते हैं सिर्फ और सिर्फ male reproductive system के अंदर। अभी सोचो इन्हें फीमेल के अंदर भी कितना ट्रैवल करना है। देखिए ये 6 मीटर का डिस्टेंस हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि हम बड़े जीव हैं, हम आराम से ट्रेवल कर लेंगे 6 मीटर। लेकिन ये जो स्पर्म होते हैं बेचारे ये कितने छोटे होते हैं, इनके लिए 6 मीटर वैसे ही है जैसे हमारे लिए 60-70 किलोमीटर के बराबर है। अब जैसे ही सीमेन पेनिस से निकल जाएंगे वो एंटर कर जाएंगे फीमेल reproductive system के अंदर, और यहीं पे मेल पार्टनर का काम हो जाता है समाप्त। उनका काम बस इतना था कि स्पर्म को बनाओ और स्पर्म को फीमेल की बॉडी के अंदर डिपॉजिट कर दो, काम खत्म। और ये जो स्पर्म जिसको इन्होंने अभी डिपॉजिट किया है फीमेल की बॉडी के अंदर, इनका लाइफ साइकिल भी सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट का होता है। अगर 20 मिनट के अंदर इन्होंने एग को फर्टिलाइज नहीं किया तो ये सारे स्पर्म मार दिए जाएंगे। एंड आप लोग को मैंने यहाँ बताया था कि जो सेमाइनल वेसिकल होता है वो प्रोड्यूस करता है फ्रुक्टोज, जिससे स्पर्म को ताकत मिलती है। ये जो फ्रुक्टोज होता है इसका कलर होता है वाइट वाइट, इसीलिए पेनिस से जो सीमेन निकलता है ये सीमेन का भी कलर होता है वाइट। और एक इजैकुलेशन में, इजैकुलेशन मतलब जब ये बॉडी से बाहर निकलते हैं यानी कि मेल से बाहर निकलते हैं, उस समय इनका काउंट होता है 3 टू 5 एम एल। याद रखिए मैं यहाँ पे स्पर्म का काउंट नहीं बता रहा हूँ, यहाँ बता रहा हूँ मैं सीमेन का काउंट। सीमेन क्या है? सीमेन है स्पर्म प्लस फ्लूइड। तो जब स्पर्म 300 से लेके 400 मिलियन स्पर्म जो होते हैं वो पूरे के पूरे फ्लूइड से कंबाइन हो जाते हैं, तो उनका जो काउंट होता है वो 3 से 5 एम एल का होता है। और 30 से 5 एम एल के अंदर भी 95% फ्लूइड होता है और सिर्फ और सिर्फ 5% स्पर्म होते हैं। आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो स्पर्म होते हैं साले कितने छोटे होते हैं ये लोग। अब इतनी सारी कहानी को सुन लेने के बाद, समझ लेने के बाद अब थोड़ी सी बातचीत करते हैं और इस कहानी को यहीं पे समाप्त करते हैं। देखिए बातचीत कुछ एक्स्ट्रा नहीं है, बातचीत बस आपकी क्यूरोसिटी को लेके है। सवाल उठता है कि सर ये जो मेल होता है ये मेल कब स्पर्म को प्रोड्यूस करना स्टार्ट करता है, मतलब कौन सी एज से मेल प्रोड्यूस करना स्टार्ट करता है स्पर्म को, सीमेन को। तो यहाँ पे आप लोग ये जान लीजिए कि जो मेल होता है वो जैसे ही प्यूबर्टी को हिट करता है वैसे ही उसका बॉडी का सिस्टम, उसका टेस्टिस एक्टिवेट हो जाता है और वो स्पर्म को प्रोड्यूस करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सवाल आता है सर ये प्यूबर्टी क्या होता है? देखिए प्यूबर्टी वो समय होता है जिस समय पे मेल का झुकाव फीमेल की तरफ हो जाता है। मोटा मोटा अगर मैं कहूँ तो आप लोगों को लड़कियाँ अच्छी लगने लगती हैं। एंड दूसरा साइन मेल के अंदर प्यूबर्टी का है, उनके बॉडी के ऊपर बहुत सारे अनवांटेड हेयर आने शुरू हो जाते हैं। जहां देखो वहीं पे हेयर आने शुरू हो जाते हैं और वो लोग जंगली बनना शुरू हो जाते हैं। एंड दूसरा सबसे कमाल की चीज़ जो कुदरत ने आप लोग को दी है, यानी कि मेल के अंदर जो दी हुई है, वो ये है कि male reproductive system life time तक मरने के एक घंटे पहले तक स्पर्म का प्रोडक्शन स्टार्ट रख सकते हैं। उनका स्पर्म का प्रोडक्शन कभी भी खत्म नहीं होने वाला है, ठीक है। वो मरने को होंगे ना जब भी उनका स्पर्म बनता रहेगा। तो बस यार यही कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी जो मुझे आप लोगों को बतानी थी बहुत दिन से। एंड I hope आप लोगों ने वीडियो देखने के साथ साथ में लेक्चर के नोट्स भी तैयार कर लिए होंगे। देखिए आप लोग को अभी तक मैंने मना किया था कि आप लोग को अब तक कोई भी डायग्राम ड्रॉ करने की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन अब आपके सामने ये जो डायग्राम आ रहा है ये डायग्राम आप लोग को अब बैठ के आराम से ड्रॉ करना है। आप लोग वीडियो को पॉज कर लीजिए और इस डायग्राम को अच्छे से ड्रॉ कर लीजिए और लेबलिंग बिल्कुल भी मत भूलना, लेबलिंग याद से कर लीजिएगा। और यही डायग्राम आप लोग को बोर्ड एग्जाम में भी बनाने को आएगा। सो बस यार आज की कहानी यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में with female reproductive system. And अगर आप लोग को टॉपिक समझ में आया है तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आप लोगों को समझ में आया है। एंड कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी सजेशन हो, आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बेझिझक कमेंट करके बता सकते हैं। आपके कमेंट का शीघ्र अतिशीघ्र रिप्लाई देने की हम जरूर से कोशिश करेंगे। एंड चैप्टर के सभी नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे एंड टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। एंड अगर आप लोग को हमारी वीडियो से कुछ वैल्यू सीखने मिली है, कुछ नया सीखने मिला है, तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अपने उन दोस्तों के साथ शेयर करें जिन्हें स्कूल में ये सिस्टम के बारे में बिल्कुल भी अच्छे से पढ़ाया नहीं गया है। As usual thank you for watching, जय हिंद।